Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट, एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही मजेदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तान की मशहूर पत्रकार Arzoo kazmi और भारतीय मौलाना Sajid Rashidi के बीच हुई तगड़ी बहस। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी लेटेस्ट, इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
अगर हम ईरान को देखते हैं, ईरान में जो ख़वातीन हैं वो या लेडीज़ हैं वो हिजाब के खिलाफ कह रही हैं, उनका मतलब है कि वो हिजाब नहीं पहनना चाहती। सऊदी अरब को हम देखते हैं कि वो भी एक तरह से प्रोग्रेसिव इस्लाम की तरफ जा रहा है। उन्होंने तो ये तक कहा है कि पाँच साल में हम सऊदीया को यूरोप बना देंगे। तो आपके ख्याल से ये अच्छी बात है कि कट्टरपन जो है वो कम हो रहा है?
देखिए, इन इसको जो है इस तरीके से समझिए, ईरान इस्लामी हुकूमत है और इस्लामी हुकूमत के अपने कुछ कानून हैं। इस्लामी हुकूमत में हिजाब अनिवार्य है क्योंकि पर्दा है, पर्दा कुरान का हुक्म है। तो उसमें इस्लामी हुकूमत में अगर वो ये कह रहे हैं कि साहब यहाँ जो रहेगा वो पर्दा करेगा, तो हम उनके कवानीन पर सवालिया निशान नहीं लगा सकते। जैसे हम हिंदुस्तान में रहते हैं, जमहूरी मुल्क है, अगर यहाँ कोई लड़की बुर्का ना पहनना चाहे तो हम उसको डंडा लेकर नहीं कह सकते कि आपको बुर्का पहनना है, नहीं कह सकते हम, क्योंकि ये जमहूरी मुल्क है। हर मुल्क के कानून अपने अलग होते हैं। जब तक अरब के अंदर इस्लामी कवानीन थे, वो लिबरलिज्म की तरफ नहीं जा रहे थे, उस वक्त वहां भी ऐसा नहीं था, लेकिन अब वो उधर जा रहे हैं, जमहूरियत की तरफ जाना चाहते हैं। जमहूरियत की तरफ जब आदमी जाएगा या कोई मुल्क जाएगा तो बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जिनको न चाहते हुए भी मानना पड़ेगा। तो हर मुल्क के अपने कानून अलग हैं, उनको ये कहना कि साहब वहां ऐसा क्यों नहीं हो रहा है, यहाँ ऐसा क्यों हो रहा है, तो मैं समझता हूं ये हक बिजानिब बात नहीं है। हक ये है कि अपने मुल्क को, किसी भी मुल्क को अपने कवानीन के हिसाब से अपने लोगों के साथ मामला करने की इजाजत है और उसे करना चाहिए। अगर कोई उस कानून के खिलाफ जाए, अब जैसे मैं हिंदुस्तान में रहता हूं, अगर मैं हिंदुस्तान के संविधान के खिलाफ कोई बात करूंगा तो मेरे ऊपर तो कानूनी डंडा चलेगा ना, मुझे हुकूमत थोड़ी छोड़ देगी इस बात के लिए।
लेकिन कानून तो कानून तो बदल सकता है ना। आ, कानून जबरदस्ती पर्दा करने को कहे, जबकि सऊदी अरब जो है वो चेंज हो रहा है, वो कहते हैं कि जी हम यूरोप जैसे हो जाएंगे। साथ ही इस्लामिक कंट्री चाहे यूएई हो या इजिप्ट हो और कई दूसरी कंट्रीज, वहां पर तो इस तरह की कोई पाबंदी नहीं है कि हिजाब लें या ना लें।
आपको यूरोप मुल्कों के बीसियों नाम गिनवा सकता हूं जहां हिजाब है, वहां कोई एतराज नहीं है किसी को। अगर सिर्फ मुस्लिम कंट्री में हिजाब है तो यहां एतराज है। ये हक बिजानिब बातें नहीं है।
नहीं। नहीं, नहीं, मैं सिर्फ ये कह रही हूँ कि अपनी मर्ज़ी होनी चाहिए अपनी मर्ज़ी होनी चाहिए ना हिजाब पहनना या ना पहनना, ये कह रही हूँ।
ये देखिए आदमी का सुनिए, नहीं नहीं नहीं, मैं मैं बता रहा हूं ना आपको, जहां कुरान का उसूल चलेगा वहां अपनी मर्जी नहीं चलेगी। जहां इस्लामिक कानून होंगे वहां आदमी अपनी मर्जी की जिंदगी नहीं जी सकता। अगर उसको पर, पर्दे का, कुरान में पर्दे का हुक्म है तो पर्दा करना पड़ेगा क्योंकि इस्लामिक कानून है। ये ये चीजें यही तो जहन को मुंतशिर करती हैं। भाई जब इस्लाम का एक कानून है कि पर्दा करना है आपको, हिंदुस्तान में भी अगर किसी मौलवी से आप फतवा पूछें और कहें कि भाई औरत के लिए पर्दा है कि नहीं है, तो मुफ्ती यही फतवा देगा कि हाँ जी औरत के लिए पर्दा है। लेकिन चूंकि यहाँ जमहूरी कानून है तो उस पर्दे के हुक्म को नाफिज नहीं कर सकते। इस्लामिक कानून जहां है वहां नाफिज कर रहे हैं वो लोग, तो उस पर ऐतराज नहीं होना चाहिए। ये बिल्कुल हक बिजानी बात नहीं है।
लेकिन ज़बरदस्ती आप पर्दा करवाएँ अगर इस्लामिक किसी भी इस्लामिक कंट्री में, वो भी तो ठीक नहीं है, एक औरत पर्दा नहीं करना चाहती और बार-बार कहा जा रहा है कि जी हिजाब लेना है।
नहीं, अगर किसी को अगर किसी को पर्दा नहीं करना तो छोड़ के चली जाए वो कंट्री, दूसरी कंट्री में रहे, क्या दिक्कत है? आप दुबई चले जाओ या ऐसी कंट्री में चले जाओ जहां पर्दा नहीं है, कौन मना कर रहा है? बहुत लोग जाते हैं।
नहीं, वो मुल्क क्यों ना बदले अपना, वो मुल्क अपनी सोच क्यों ना चेंज करे?
अब सऊदी से देखिए, सऊदी से सुनिए
जी।
सुनिए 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 सुनिए, सऊदी में जिस वक्त तक इस्लामी कवानीन थे लोग इधर उधर जाते थे ना,
हुँ।
किसने मना किया उनको? अगर ईरान के अंदर इस्लामिक कानून है और मुझे घुटन महसूस हो रही है, मैं नहीं रहना चाहता वहां, चला जाए किसी दूसरी कंट्री में। दो चार दस बीस या पचास सौ या हजार दो हजार लोगों के लिए या एक लाख लोगों के लिए मुल्क अपना कानून क्यों चेंज करेगा भाई? आप बताइए मुझे। आज आप कह रहे हैं कि हिजाब नहीं होना चाहिए, कल को आप इस्लामिक कानून में कहेंगे कि भाई चोरी पर जो सजा है वो नहीं होनी चाहिए, जिना पर जो सजा है वो नहीं होनी चाहिए, फिर तो इस्लामिक मुल्क कहाँ रह जाएगा? फिर तो जमहूरी मुल्क बन जाएगा। जब तक वो इस्लामी मुल्क है जब तक तो आपको माननी पड़ेगी उसकी। जब वो जमहूरी मुल्क बन जाएगा फिर वो अपने आप छोड़ देगा सारी बातें। तो जमहूरी मुल्क में कवानीन अलग हो
लेकिन इतनी सख्ती क्यों? इतनी सख्ती क्यों औरत के लिए? क्या इस्लाम में जो मर्द हैं अ, उनकी इतनी नीयतें ख़राब हैं कि अगर किसी औरत को वे हिजाब लिए बगैर देखेंगे तो पीछे पड़ जाएँगे? क्या इतने कमज़ोर और इतने कमज़र्फ किस्म के हैं मुसलमान मर्द?
नहीं, नियतें तो औरतों की भी खराब है। आजकल तो औरतें बाकायदा आगे चलकर प्रपोज करती हैं।
और लड़कों को देखकर कहती हैं कितना हैंडसम लड़का जा रहा है।
क्या हरज है उसमें?
आपका आप कौन-सी दुनिया क्या आपको पता नहीं है ये सारी चीज़ें?
नहीं।
अब तो लड़की खुद सामने से प्रपोज़ कर रही है।
नहीं, मैं आपसे ये पूछ रही हूँ ना कि ज़बरदस्ती हिजाब का मकसद क्या है?
नहीं।
मर्दों को कंट्रोल करना।
मेरी मेरी बात सुनिए।
क्या मर्द इतना इतना कमज़ोर, इतना कमज़र्फ़ हो गया है कि वो छोड़ेगा नहीं अगर हिजाब ना किया?
नहीं, नहीं, आप आप उसको मर्दों के कॉन्टेस्ट में क्यों देख रही हैं कि मर्द इतना कमज़र्फ़ क्यों हो गया? आप उसको औरतों के भी क कॉन्टेस्ट में देखिए ना, कि औरतें अ, अब देखिए सुनिए सुनिए बात सुनिए।
हुँ। फिर तो मर्द को भी हिजाब करना चाहिए। मर्द भी चेहरा ढाँके। हुँ।
मोहतरमा आज़ादी के नाम पर आज़ादी के नाम पर जिस तरीके से औरत को नंगा करने का काम किया जा रहा है, वो आप क्या समझती हैं कि वो ठीक है? आप हिंदुस्तान में देखिए, पाकिस्तान के तो मुझे हाल का पता नहीं, लेकिन हिंदुस्तान में देखिए, फ़िल्मी दुनिया में जितनी लड़कियों को हीरोइन के नाम पर लिया जाता है, उनको बाकायदा अधनंगा रखा जाता है और हीरो जो होते हैं, वो सारे के सारे सही कपड़ों में होते हैं, वो कपड़े नहीं उतारते, क्यों?
मैंने तो नहीं देखी ऐसी औरतें।
अगर लड़कियाँ कपड़े उतार रही हैं, तो हीरो क्यों कपड़े नहीं उतारते भाई? हीरो को भी नंगा होना चाहिए, लड़कियों को क्यों नंगा करते हो? लड़कियों को इसलिए नंगा करते हैं, क्योंकि वो फ़िल्में चलती हैं उनके नंगा करने से। और लड़कियाँ भी शौक से पैसा कमाने के लिए होती हैं नंगी। तो ये ये आप सिर्फ़ एक तरफ मत देखिए, दो दोनों तरफ देखिए। नीयत किसी की खराब नहीं है अब। अब तो इतना कल्चर खुला हुआ हो गया है, बिना नीयत खराब करे बिना नीयत खराब करे सब कुछ हो रहा है। जब लड़की सामने से ऑफ़र कर रही है आके, तो इसमें नीयत खराब कहाँ होगी? लड़की सामने से ऑफ़र कर रही है।
लेकिन बहरहाल ईरान ईरान में जिस तरह से हो रहा है और औरतें बाहर निकल रही हैं उसके खिलाफ, इसको आप समझते हैं कि कोई बदलाव आ रहा है, कोई चेंज हम देखने जा रहे हैं ईरान के अंदर?
नहीं, नहीं, कोई बदलाव नहीं है, ये बाकायदा यहूदियत, ईसाइयत इन सब लोगों की चाल है कि जहाँ-जहाँ इस्लामी क़वानीन नाफ़िज़ हैं, वहाँ औरतों को ये कहकर कि तुम्हें मजबूर किया जा रहा है, तुम्हें कैद में रखा जा रहा है, तुम्हारे लिए जेल है, तुम्हारी आज़ादी छीन ली गई, ये कहकर उनको बाहर निकालने की कोशिश की जा रही है, ताकि उन नापाक ज़हन लोगों के लिए लुक़मा बन जाएँ ये औरतें। ताकि उन लोगों के सामने परोसी जाएँ ये औरतें। जिन लोगों ने आज़ादी का नारा दिया है, उन्होंने आज़ादी का नारा इसीलिए तो दिया है कि औरतें जब तक घरों में रहेंगी, जब तक हमारे लिए लुक़मा नहीं बन पाएँगी। जब ये घरों से बाहर निकलेंगी, ऑफ़िसों में आएँगी, कारोबार में आएँगी, उसके बाद ही तो हम इनसे बातचीत कर सकते हैं, तभी तो हमारा लुक़मा बन सकती हैं, तभी तो हम इनके साथ खेल खेल सकते हैं। ये सारी चीज़ें औरत नहीं समझ रही है इस चीज़ को। औरत तो उसको अपनी आज़ादी समझकर
यानी ये यहूदी कर रहे हैं, ईसाई औ ईसाई और यहूदी ये कर रहे हैं, उनको कहाँ वो अपनी कंट्री में बैठे हुए हैं, उनको उधर ईरान जाना है उन्हें क्या यहूदियों को भी और ईसाइयों को भी।
येस।
और वैसे मौलाना साहब इतना यहूदियों से नफ़रत क्यों है, इतना ईसाइयों से नफ़रत क्यों है मुसलमानों में?
नहीं।
यहूदियों ने बिगाड़ा क्या है मुझे बस ये बता दें, यहूदियों ने हमारा क्या बिगाड़ा है?
नहीं, नहीं। सुनिए, सुनिए, सुनिए। सुनिए, सुनिए, ना तो यहूदी से हमें नफ़रत है, अहले किताब हैं वो, ना ईसाई से नफ़रत है, वो भी अहले किताब हैं, निकाह भी उनसे जायज़ है।
लेकिन उनकी जो सोच है, उनकी सोच ये है कि मुसलमान को इस्लाम पर कायम रहने न दिया जाए। पहले तो उन्होंने इस्लाम को खत्म करने की कोशिश की, जब इस्लाम को खत्म नहीं कर पाए तो फिर उन्होंने मुसलमान को खत्म करने की कोशिश की और उस पर वो कामयाब हुए। मुसलमान को कैसे खत्म किया? उनके अखलाक को, उनके किरदार को, उनके खाने पीने को, उनके ओढ़ने बिछोने को, उनके पहनने को, सोने जागने को सारा कन्वर्ट कर दिया यूरोप कल्चर में। उसमें कामयाब हो गए वो। आप मुझे बताइए, हिंदुस्तान से हमने अंग्रेज को भगाया, मुत्तहिदा हिंदुस्तान जब था हमने भगाया, सबने मिलकर हिंदू मुसलमानों ने। हम आज भी अंग्रेज से नफरत करते हैं क्योंकि वो हमारे मुल्क पर काबिज थे, लेकिन अंग्रेज की हर चीज को अपनाते हैं। हमारा लिबास देखो अंग्रेज जैसा, हमारा रहना खाना देखो अंग्रेज जैसा, हमारा टोटल कल्चर जो है अंग्रेज जैसा है। हम अंग्रेज से नफरत करते हैं लेकिन अंग्रेज के कल्चर से नफरत नहीं करते।
हमारा कल्चर कैसा होना चाहिए?
जहां यूरोप में यूरोप में यूरोप में जिस तरह जिस तरह सेक्स पर खुली बहसें होती हैं और सेक्स को जो है आम करने की कोशिश उन्होंने की और आम कर भी दिया, हिंदुस्तान पाकिस्तान में भी इसके चर्चे चल रहे हैं कि ऐसा होना चाहिए।
हिंदुस्तान का जी।
ये वहीं की तो देन है। कुछ आजादी के नाम पर औरतें सामने आ गई कि साहब मेरा जिस्म मेरी मर्जी, मेरा जिस्म मेरी मर्जी। अरे भाई, मुसलमान का जिस्म मुसलमान की मर्जी नहीं है, मुसलमान का जिस्म अल्लाह की मर्जी है, अल्लाह की अमानत है उसका जिस्म। अल्लाह ने मुसलमान को जानवर बनने के लिए पैदा नहीं किया, अल्लाह ने मुसलमान को इसलिए पैदा नहीं किया कि तुम पैदा हो जाओ और जानवरों की तरह माँ का, बहन का, बीवी का, भाभी का, चाची का, ताई का कोई फर्क तुम्हें पता ना चले और जानवर बन के इंसान जिंदगी गुजारो। इंसान ऐसे नहीं अल्लाह ने पैदा किया मुसलमान को। मुसलमान को इसलिए बनाया ताकि दुनिया में दूसरी कौम के लिए तुम अखलाक और किरदार ऐसा पेश करो ताकि वो तुम्हें देखकर इस्लाम को अपनाए, अल्लाह को मानने के लिए मजबूर हो जाए। लेकिन मुसलमान जा रहा है आजादी के नाम पर, मुसलमान औरतें जा रही हैं आजादी के नाम पर, और उसको अच्छा समझा जा रहा है, उसको अच्छा समझा जा रहा है कि हाँ जी हम तो आजाद हो रहे हैं। मैं ये नहीं समझ पा रहा हूं, जो मुसलमान औरतें आजादी के नाम पर पर्दे का या इस तरह की चीजों का मुखालफत कर रही हैं, क्या उन्होंने कुरान को नहीं पढ़ा? क्या कुरान में पर्दे का जिक्र नहीं है? कुरान में पर्दे का जिक्र है, लेकिन आजकल जो पर्दा बुरके के नाम पर हो रहा है, ये बुरके के नाम, बुरका भी पर्दा नहीं है। मैं आपको एक और बात वाजे कर देता हूं, बुरका जो फैशन का बुरका चल रहा है, जिस तरह कपड़े टाइट पहनती है बुरका भी उतना ही टाइट होता है। बुरके का मतलब ये है, उस वक्त में बुरका तो होता नहीं था, उस वक्त तो चादरें होती थी।
उन चादरों को ही पर्दा बताया गया था उस वक्त में कि भाई आप अपनी चादरों को अपने सरों से पैरों तक अपने आप को ढांप के रखो। और ये मैं कुरान की बात नहीं कर रहा हूं, आप वेदों को उठा लीजिए, ऋग्वेद में बाकायदा इसका जिक्र है। वेद तो कुरान से भी पुरानी किताब है, लेकिन उसमें भी पर्दे का जिक्र है। सनातन धर्म में बाकायदा पर्दे का जिक्र है, और मैं कहें तो आपको मंत्र भी पढ़कर सुना देता हूं। लेकिन क्या है कि मुसलमान को इस्लामी जिंदगी से अलग करने का अगर कोई रास्ता है वो यही है कि मुसलमान औरतों को आजादी का जहर पिलाया जाए और उनसे कहा जाए कि इस्लाम तो तुम्हें कैद में रख रहा है।
तो आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Arzoo kazmi और Sajid Rashidi के बीच में ये हुई तगड़ी debate आपको काफी पसंद आई होगी और ये वीडियो आपको काफी एंटरटेनिंग और मजेदार लगी होगी। वैसे अगर मैं बात करूं मौलाना साहब की, तो मौलाना साहब वैसे तो बड़े कानून के दायरे में रह के बात कर रहे थे, बड़ी कानून की और संविधान की बात कर रहे थे, पर जो उनका दिमाग है, जो उनका जहन है, वो अभी भी 1400 साल पहले ही अटका हुआ है। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और share जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त debate में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।